दोस्तों कलकी का क्रेज देखकर सलमान खान कहते हैं परबास बहुत अच्छे हीरो हैं और सलार के बाद अब परबास एक और साइंस फिक्षन की दुनिया को दिखाने आ रहे हैं और आज कल तेलगू इंडस्टी बॉलिवुड से काफी आगे हैं और हमें गर्व है कि बली के बाद कलकी परबास का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है और मेरी शुब कामनाएं हैं कि कलकी मूवी सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी दोस्तों पूरी दुनिया में कलकी का प्रमोशन शिरू हो गया है और 8 मार्च को कलकी का वीडियो कॉंटेंट जब रिलीज होगा त तो ये एक एक एक्शन हीरो और एक नया यूनिवर्स दिखाने वाली मूवी होने वाली है जिसमें परबास को एक सुपर एक्शन हीरो के अवतार में दिखाया जाएगा और एक्शन के मामले में कलकी मूवी सबसे ज्यादा खतरनाक मूवी होने वाली है और इसके एक्शन स दोस्तो सच बताना आप मे नाइन का कितना इंतजार कर रहे हो कमेंट में लाजमी लिखना और प्रभास के सच्चे फ्रेंड हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ताके कल की मूवी की अपडेट आपसे मिसना हो। और बाहु बली से मिलता जुलता है और इस बार पूरी दुनिया में इस मूवी को नेक्स्ट लेवल प्रोमोट किया जा रहा है। इसका मतलब नाग अश्विन अपनी मूवी को लेकर काफी ज्यादा एक्साइट है दोस्तों सल्मान भाई की बातों से आप कितना सहमत हो और अगर कलकी के बारे में और अपडेट्स चाते हो तो हमारे चैनल मीम न्यूज को सब्सक्राइब कर दो ताके आपको आने वाली परबास की सारी मूवी के अपडेट्स पता लगते रहें। धन्यवाद।